हेलो साथियों, नमस्कार। मैं निर्भय एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं Unacademy Acharya पर। तो सभी लोग जानते हैं आप कि मेरे साथ आप डेली डिस्कस कर रहे हैं इस समय Indian History को, और Indian History जो है आप जानते हैं कि जीएस के जहां पर भी जीएस का एक बहुत बड़ा रोल होता है, उसमें मेजर सब्जेक्ट जो है वो क्या होता है आपका हिस्ट्री, ठीक है ना। तो हम लोग पढ़ रहे थे भारतीय इतिहास। अगर मैं आपसे बात करूं कि हमारा जो टॉपिक था Indian History, भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास में अगर मैं आपको बताऊं तो मेरे द्वारा अभी तक आपको पढ़ाया जा चुका है। आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो आप लोग जानते हैं Tughlaq Dynasty, ठीक है ना। और Tughlaq Dynasty किसके अंतर्गत आएगा? मध्यकालीन भारत, मेडवल इंडिया, जिसका टाइम रहेगा 712 से लेकर के 1707 तक, ठीक है ना। अब मध्यकालीन भारत में भी अगर मैं बात करूं तो आपका जो टॉपिक है Tughlaq Dynasty वो आएगा दिल्ली सल्तनत, जिसका ड्यूरेशन रहेगा 1206 से लेकर के 1526 तक, ठीक है ना। अब इसमें मैं आज का जो टॉपिक आपसे डिस्कस करने वाला हूं वो है आपका तुगलक वंश, जिसका ड्यूरेशन रहेगा 1320 से लेकर के आपका 1414 तक, ठीक है ना। ये है आपका Tughlaq Dynasty। अगर मैं आपसे बात करूं कि Tughlaq Dynasty का बेटा फाउंडर कौन होगा, संस्थापक कौन होगा, ठीक है ना।
संस्थापक। आप सभी लोग जानते हैं कि जब भी आप किसी डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं तो आपको पता होगा, है ना, कि उसका संस्थापक फाउंडर कौन है, ठीक है ना। अब तुगलक वंश जो है जिसका ड्यूरेशन 1320 से लेकर के 1414 तक है, 1320 से लेकर के 1414। तो ध्यान रखना बच्चा कि सबसे ज्यादा लॉन्गेस्ट या सबसे लंबे समय तक शासनकाल किस डायनेस्टी का रहा है, तो सबसे ज्यादा समय तक शासनकाल जो रहा है वो किसका रहा है, Tughlaq Dynasty का रहा है। अगर आपसे ये क्वेश्चन बने कि बताइए सबसे कम समय तक शासनकाल दिल्ली सल्तनत में किस वंश का रहा है बेटा, तो वो रहा है खिलजियों का, ठीक है ना। अब इसका संस्थापक फाउंडर जो है वो कौन है बच्चा, सभी लोग जानते हैं गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है ना। फाउंडर कौन है, गयासुद्दीन तुगलक। और गयासुद्दीन तुगलक के अगर मैं समय की बात करूं तो ये 1320 से लेकर के 1325 तक रहेगा, ठीक है ना। 1320 से लेकर के 1325 तक जो शासन करेगा इस डायनेस्टी में बेटा वो कौन होगा, सभी लोग जानते हैं कि वो कौन है, वो है आपका गयासुद्दीन तुगलक। अब गयासुद्दीन तुगलक का अगर मैं बात करूं एक्चुअल नेम या कह सकते हैं कि वास्तविक नाम क्या था गयासुद्दीन तुगलक का बेटा, वास्तविक नाम जो था वो क्या था, गाजी मलिक। इसको किस नाम से जाना जाता था भारतीय इतिहास में, इसको गाजी मलिक के नाम से जाना जाता था, ठीक है ना बच्चा। गाजी मलिक के नाम से जाना जाता है भारतीय इतिहास में किसको, गाजी मलिक को। He founded a city named of Tughlakabad in Delhi. इसी के द्वारा दिल्ली में एक शहर की स्थापना की गई जिसका नाम है, सभी लोग जानते हैं, तुगलकाबाद। मोहम्मद बिन, अ, गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा बेटा एक शहर बसाया गया। He founded a city named Tughlakabad in Delhi, ठीक है ना। आपको अगर बताऊँ कि तुगलकाबाद शहर की स्थापना, तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई है, तो बेटा ध्यान रखना तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई है? गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा की गई है, जो दिल्ली से बाहर ये सिटी पड़ता था। इसकी स्थापना किसने की है? यही Ghazi Malik by the name of Ghiyasuddin Tughlaq. Ghiyasuddin Tughlaq के द्वारा स्थापना की गई है किसकी? तुगलकाबाद शहर की, ठीक है ना बच्चा। चलिए आगे एक एक पॉइंट वो डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग, सभी का ही स्वागत है इस session में। सभी लोग इस session को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों को, क्योंकि ये क्लास आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल, वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि आपके जब थ्योरी वाइज आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं तो आपको फिर प्रैक्टिस करने में बहुत मजा आता है। आप सभी क्वेश्चंस के आंसर थ्योरी जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक कभी नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना बच्चा। चलिए मैं आपसे आग्रह करूँगा कि आप सभी साथी session को शेयर करें। लिखिए, he was the first sultan of Delhi Sultanate. यह दिल्ली सल्तनत का, या दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाने वाला शासक कौन हुआ बेटा? तो दिल्ली सल्तनत में नहरों का निर्माण करवाया सिंचाई के लिए, तो ध्यान रखना first sultan of Delhi Sultanate who built canals for irrigation, यानी कि इसने नहरों का निर्माण करवाया किसके लिए बेटा? सिंचाई करने के लिए, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट जो होगा, इसके शासनकाल में महत्वपूर्ण घटना जिसको हम याद रखते हैं हमेशा, थर्टीन ट्वेंटी वन, तेरह सौ इक्कीस में इसने अपने पुत्र, इसने अपने पुत्र जोना खान को जौना खान को वारंगल मिशन पर भेजा, वारंगल अभियान पर भेजा, ठीक है ना बेटा। क्योंकि आप जानते हैं कि ये जो वारंगल अभियान है ये खिलजी डायनेस्टी में कर चुका था कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया जा चुका था वारंगल अभियान। लेकिन वारंगल के लोगों ने क्या किया, सभी लोग जानते हैं काकतीय वंश के शासक रहते थे यहाँ पे। कौन रहता था बच्चा? यहाँ पे रहते थे काकतीय वंश के लोग, ठीक है ना। और काकतीय वंश के लोगों ने क्या किया, इन्होंने अपने आप को क्या किया बच्चा, स्वतंत्र घोषित कर दिया, स्वतंत्र घोषित किया, ठीक है ना। अब जब इन्होंने अपने आप को स्वतंत्र घोषित किया काकतीय डायनेस्टी के लोगों ने, उस समय इनकी मदद कौन कर रहा था, इनकी बेटा हेल्प किसने की? तो ध्यान रखना इनकी जो मदद की जा रही थी वो किसके द्वारा, भानुदेव सेकंड के द्वारा। कौन, किसने? भानुदेव द्वितीय या भानुदेव सेकंड, ठीक है ना। अब भानुदेव सेकंड कहाँ का रहने वाला था बेटा, ये कहाँ का निवासी था? ये रहने वाला था जाजपुर का, ठीक है ना। अब ये जाजपुर कहाँ पे है, तो ध्यान रखना बेटा उड़ीसा में। ये कहाँ पे है? उड़ीसा में, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर वारंगल अभियान पर जब जाएगा कौन, जौना खान, तो वारंगल के लोगों को क्या करेगा, वारंगल को जीत लेगा। और वारंगल को जीत करके ये क्या करेगा, वारंगल को इंक्लूड कर देगा दिल्ली सल्तनत में। तो ध्यान रखना, ही added, he added Warangal, he added Warangal in Delhi Sultanate, he added Warangal in Delhi Sultanate and he changed, and he changed the name of, he changed the name of Warangal to वारंगल टू सुल्तानपुर। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है बेटा बहुत ज्यादा आपके लिए, क्योंकि इसने नाम जो है वो बदल दिया है और नाम क्या कर दिया है इसने, नाम वारंगल से क्या कर दिया है, सुल्तानपुर। क्या कर दिया है बच्चा, सुल्तानपुर, ठीक है ना, by the name of Sultanpur. अब इसने सुल्तानपुर को क्या किया, यानी कि ये जो सुल्तानपुर था यही वारंगल, इसी वारंगल का नाम बदल दिया, क्या कर दिया गया, सुल्तानपुर, और यही बना दिया दक्षिण भारत की राजधानी। ध्यान रखना बेटा, दक्षिण भारत की राजधानी सबसे पहले किसके द्वारा बनाई गई, तो ध्यान रखना दक्षिण भारत की कैपिटल यानी कि राजधानी जो थी, दक्षिण भारत की राजधानी by the name of Sultanpur, ठीक है ना। दक्षिण भारत की राजधानी बनाई, यानी कि इसने वारंगल को जीता, काकतीय डायनेस्टी के लोगों को पराजित किया और पराजित करके वारंगल का नाम चेंज कर दिया और क्या किया, सुल्तानपुर। और सुल्तानपुर का, सुल्तानपुर के न-, क्या बना दिया बेटा, दक्षिण भारत की कैपिटल, साउथ इंडिया की राजधानी बनाई। समझ गए मेरी बात? चलिए आगे देखते हैं। अब जो इसका जौना खान का, यानी कि वारंगल जीत लेगा, वारंगल से जीत करके ये वापस आ रहा है, लेकिन अब इसका टारगेट है कौन, सभी लोग जानते हैं कि भानुदेव सेकंड, क्योंकि भानुदेव सेकंड जो है वो मदद कर रहा है किसकी, काकतीय डायनेस्टी के लोगों की, ठीक है ना बच्चा। तो अब जो इसका टारगेट होगा वो हो जाएगा कौन, भानुदेव सेकंड, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, आ, आपका thirteen twenty four AD, thirteen twenty four AD Jauna Khan attacked on Jajpur, Jauna Khan attacked on Jajpur. मैं आपको बता चुका हूं बेटा, जाजपुर जो है वो कहाँ पे है आपका, कहाँ पे है, उड़ीसा में, ठीक है ना, उड़ीसा। क्योंकि आप लोग जानते हैं जौना खान ने लौटते समय, लौटते समय जाजपुर पर आक्रमण किया।
ठीक है ना। चलिए, अब ये जानकारी हमें कहाँ से मिली कि इसने ये सब घटनाएं की? क्योंकि ये राजमुंदरी अभिलेख में बाकायदा लिखा हुआ मिला। ध्यान रखना बच्चा, कहाँ पे लिखा हुआ मिला है हमें? ये हमें जानकारी जो मिली है वो कहाँ से मिली है? राजमुंदरी अभिलेख से ये हमें जानकारी दी गई, ठीक है ना। ये हमें कहाँ से जानकारी मिली है? तो ध्यान रखना बेटा, राजमुंदरी अभिलेख, ठीक है ना। राजमुंदरी अभिलेख में हमें ये जानकारी दी गई, ठीक है ना। अब राजमुंदरी अभिलेख में हमें जौना खान को एक उपाधि दी गई, यानी कि बेटा जौना खान को क्या कहा गया है? उलूग खां की उपाधि दी गई है, ठीक है ना बेटा। कौन सी उपाधि दी गई है? तो ध्यान रखना बेटा, उलूग खां। आप सभी साथी जानते होंगे कि उलूग खां का मतलब क्या होता है। What is the meaning of Ulugh Khan? Ulugh Khan किसे कहा जाता है बताइए। What is the meaning of Ulugh Khan? बेटा उलूग खां किसे कहते हैं? आप सभी साथी जानते होंगे कि उलूग खां जो होता है वो क्या होता है? विश्व का सुल्तान कहा जाता है। उलूग खां को क्या कहा जाता है? विश्व का सुल्तान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विश्व का सुल्तान कहा जाता है। किसको? उलूग खां को। बात क्लियर है, हाँ या ना बताइए। बात क्लियर है बेटा, हाँ या ना बताइए। उलूग खां किसे कहा जाता है भारतीय इतिहास में? तो ध्यान रखना बेटा, जौना खान को यहाँ पर उलूग खां की उपाधि दी गई, क्योंकि ये क्या है? विश्व का सुल्तान कहलाया। लेकिन अब यहाँ पर एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटित होगी, किसके लिए? गयासुद्दीन तुगलक के लिए, क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक जितने ज्यादा शक्तिशाली, जितनी फैन फॉलोइंग, जितनी पॉपुलैरिटी दिल्ली सल्तनत में अपनी रखते थे, जितनी पावर इनके पास थी, इतनी ही फैन फॉलोइंग एक दूसरे व्यक्ति के पास है, जिसको आप जानते हैं प्रसिद्ध सूफी संत हुआ आप by the name of Hazrat Nizamuddin Auliya, by the name of Hazrat Nizamuddin, Hazrat Nizamuddin Auliya was the famous Sufi saint contemporary to Ghiyasuddin Tughlaq. Hazrat Nizamuddin Auliya एक प्रसिद्ध सूफी संत, एक प्रसिद्ध सूफी संत जो गयासुद्दीन तुगलक के समकालीन थे, ठीक है ना। हजरत निजामुद्दीन औलिया जो है बेटा वो समकालीन है किसके? वो गयासुद्दीन तुगलक के समकालीन है, कंटेम्प्रेरी है, ठीक है ना। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेटा पाँच लाख टंके ले रखे थे किससे? इन्होंने पाँच लाख टंका ले रखे थे किससे? आपके जब खिलजी डायनेस्टी चल रहा था तो इसमें एक व्यक्ति शासन कर रहा था जिसका नाम था खुसरव शाह। खुसरव शाह से इनके द्वारा पाँच हजार टंके लिए गए, लेकिन ये किसके लिए लिए थे? इन्होंने बताया कि ये धार्मिक अनुदान के रूप में लिया था। ये किसके लिए लिए थे? ये धार्मिक अनुदान के लिए लिए गए थे। लेकिन ये पाँच लाख टंके मांग लिए किसने? तो ध्यान रखना बेटा, गयासुद्दीन तुगलक ने इनसे कहा कि भाई साहब अब आप ये जो पाँच लाख टंके आपने लिए हैं वो आप वापस कर दीजिए। तो वापस करने के लिए डिनाई किया किसने? तो ध्यान रखना बेटा, डिनाई किया हजरत निजामुद्दीन औलिया ने। अब जब हजरत निजामुद्दीन औलिया ने मना किया तो कुछ कर तो सकते नहीं थे गयासुद्दीन तुगलक भी, क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक जो है वो क्या थे? शासक तो थे, लेकिन फैन फॉलोइंग थी बहुत ज्यादा किनकी? हजरत निजामुद्दीन औलिया को भी डाई हार्ट फॉलो करती थी जनता, die hard following fan following थी कहाँ पे? जनता के बीच। अब पावर गयासुद्दीन तुगलक के पास, फैन फॉलोइंग हजरत निजामुद्दीन औलिया के पास। अब ये एक दूसरे के खिलाफ होकर के भी, जानबूझ करके भी कुछ नहीं कर सकते थे, यानी कि जानते थे ना तो हजरत निजामुद्दीन औलिया दिल्ली सल्तनत के सुल्तान का कुछ कर सकता और ना ही सुल्तान हजरत निजामुद्दीन औलिया का कुछ कर सकता। समझ गए मेरी बात? इसी के बाद एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है, रिवॉल्ट ऑफ बुगारा खान। इसी के बाद बेटा एक होगा रिवॉल्ट, विद्रोह, ठीक है ना, तेरह सौ पच्चीस में revolt of Bughra Khan in Bengal. ये कहाँ पे था बेटा? बंगाल में था, ठीक है ना। अब लिखिएगा बुगारा खां का विद्रोह ठीक है ना? कहाँ पे है? बंगाल में। बुगारा खान ने एक विद्रोह कर दिया कहाँ पे? बंगाल में, और अपने आप को यहाँ का स्वतंत्र शासक घोषित किया। अपने आप को जब इसने यहाँ का स्वतंत्र शासक घोषित किया तो ध्यान रखना, इस रिवॉल्ट को दमन करने के लिए, इस रिवॉल्ट को नियंत्रित करने के लिए दिल्ली सल्तनत में कौन जाएगा? तो ध्यान रखना बेटा, यहाँ से जाएँगे कौन? गयासुद्दीन तुगलक। और इस विद्रोह को दमन करने के लिए, शांत करने के लिए कौन जाता है? गयासुद्दीन तुगलक। अब गयासुद्दीन तुगलक यहाँ से चले तो जाते हैं, लेकिन दिल्ली सल्तनत में महत्वपूर्ण इंसिडेंट हजरत निजामुद्दीन औलिया के द्वारा कह दिया गया। हजरत निजामुद्दीन औलिया के द्वारा कह दिया गया कि अब कभी भी वापस नहीं आएगा गयासुद्दीन तुगलक। आप लोग एक काम करिए भाई, आप लोग अपना शासक, अपना सुल्तान मान लीजिए किसको? जौना खान को। आप मान लीजिए अब जौना खान जो है वो क्या है? जौना खान जो है वो आपका सुल्तान है। ये बात जैसे ही पता चली गयासुद्दीन तुगलक को, तो गयासुद्दीन तुगलक आग बबूला हो गया और उसने अपने राजदूतों से कहा कि जाकर के कह दीजिए हजरत निजामुद्दीन औलिया से कि जैसे ही मेरी दिल्ली में एंट्री हो उससे पहले अपनी व्यवस्था करके चले जाएँ दिल्ली छोड़ करके हजरत निजामुद्दीन औलिया, अदरवाइज मेरे आते ही उनको फांसी की सजा दे दी जाएगी, मृत्यु दंड दे दिया जाएगा। अब ये बात गुप्तचरों के माध्यम से पहुँची। गुप्तचर जाकर के कहते हैं हजरत निजामुद्दीन औलिया से कि साहब आप दिल्ली छोड़ जाइए, अगर आपके प्राण, आप अगर अपने आप को जीवित देखना चाहते हैं, अपने प्राण बचाना चाहते हैं तो आप दिल्ली को छोड़ दीजिए, क्योंकि सुल्तान जो है, शासक गयासुद्दीन तुगलक बहुत ज्यादा आपसे बेहद नाराज है और अगर दिल्ली आ गया तो आपको फांसी की सजा दे दी जाएगी, आपको मृत्यु दंड मिल जाएगा। लेकिन हजरत निजामुद्दीन औलिया अपने वचन पर अटल थे, वचनबद्ध थे। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आने दीजिए, अभी कह दीजिए गयासुद्दीन तुगलक को जाकर के बता दीजिए हनूज दिल्ली दूरस्थ। इन्होंने क्या कहा है बेटा, ध्यान रखना, हनूज दिल्ली दूरस्थ, अभी तो दिल्ली दूर है, अभी तो दिल्ली दूर है, अभी बंगाल में है, कह दीजिए कि बड़े आराम से आइए दिल्ली में, और दिल्ली अभी बहुत दूर है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। मेरी वचन, मैंने जो भविष्यवाणी कर दी वो भविष्यवाणी मेरी अटल है और मेरी भविष्यवाणी कभी खाली नहीं जाती।
तो अपनी भविष्यवाणी के लिए जाने जाते थे हजरत निजामुद्दीन औलिया। तो जाकर के पुनः सूचना दी गयासुद्दीन तुगलक को कि साहब उन्होंने तो ऐसे बोला है कि अभी आने दीजिए, दिल्ली सल्तनत तो बहुत दूर है, लेकिन हजरत निजामुद्दीन औलिया दिल्ली में ही रहे और गयासुद्दीन तुगलक बंगाल से बुगारा खां के विद्रोह का दमन करके चला कहाँ? ध्यान रखना, ये आया दिल्ली के तरफ। तो ये जैसे ही दिल्ली में आया तो ध्यान रखना बेटा, तुगलकाबाद शहर में 1325 में, कब? 1325 एडी में तुगलकाबाद शहर में इसके भव्य स्वागत के लिए, वेलकम के लिए बेटा, या कह सकते हैं इसके स्वागत के लिए क्या किया गया है? स्वागत के लिए एक भव्य लकड़ी का महल बनवाया गया, ठीक है ना, लकड़ी का महल बनवाया गया, क्योंकि अब कौन आ रहा है? सुल्तान आ रहे हैं। बरसाओ फूल मेरे महबूब आए हैं, है ना, गाना सुना है ना? हाँ। <laughs> तो ध्यान रखना बेटा, बरसाओ फूल। अब बरसाओ फूल मतलब स्वागत के लिए इनके लिए लकड़ी का महल बनवाया गया, ढोल नगाड़े बजवाए गए। अब वहां पर घोड़े, हाथी, व्यक्ति इनके भव्य स्वागत के लिए खड़े हैं। कहां पे? तुगलकाबाद शहर में। अब इस लकड़ी के महल में जैसे ही गयासुद्दीन तुगलक पहुंचते हैं तो इनको जाने के लिए बोला जाता है, और ये व्यवस्था की है जौना खान ने, इनके पुत्र जौना खान के द्वारा। तो जौना खान ने कहा कि जाइए महाराज और जाकर के विश्राम कीजिए, क्योंकि आप बंगाल से आए हुए हैं, दूरी तय करके आए हैं, तो सबसे पहले आप विश्राम कीजिए, उसके बाद की प्लानिंग आगे की आगे देखी जाएगी। तो इतिहासकारों ने जब इनके बारे में पढ़ा तो बताया कि इनके स्वागत में हाथी एलिफेंट्स थे, तो उन्हें एक हाथियों के झुंड में से एक हाथी बिदक गया और वो बिदक के गया और इस लकड़ी के महल में उसने टक्कर मार दी, और जब टक्कर मारी तो पूरा का पूरा जो लकड़ी का महल था वो ध्वस्त हो गया, और इसी लकड़ी के महल में दब करके मृत्यु हो गई बेटा किसकी? ध्यान रखना, यहाँ पर मृत्यु हुई है किसकी? गयासुद्दीन तुगलक की।
ठीक है ना? तो गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु लकड़ी के महल में हुई है। अगर आपसे पूछा जाए, कुछ इतिहासकार ऐसा भी कहते हैं कि ये जानबूझ करके किया था जोना खान ने और किसने, हजरत निजामुद्दीन औलिया ने, क्योंकि शासक बनने की लालसा किसको नहीं होती, शासक बनना कौन नहीं चाहता, शासन करना कौन नहीं चाहता। शासन करने के लिए बेटा पिता पुत्र को मरवा देता है और पुत्र पिता को मरवा देता है, भाई बहन को मरवा देते हैं, बहन भाइयों को मरवा देती है, है ना। खिलजी डायनेस्टी में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा कि बैराम शाह ने रजिया सुल्तान को मरवाया, रजिया सुल्तान ने अपने बड़े भाई फिरोज शाह को मरवाया, है ना, रुकनुद्दीन फिरोज शाह। तो ध्यान रखिएगा इस तरीके से ये तो गद्दी है, गद्दी की लालसा ही बहुत बुरी होती है और गद्दी के लिए तो का चाहे किसी का भी खून करना पड़े, ये लोग बड़े आराम से कर देते थे, है ना। तो ध्यान रखना तुगलकाबाद शहर में इसका टॉम्ब है, गयासुद्दीन तुगलक का जो मकबरा है वो कहाँ पे है, आपके तुगलकाबाद शहर में है मकबरा, ठीक है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए लकड़ी के महल में गिरने की वजह से मरने वाला सुल्तान, क्वेश्चन बनेगा बेटा आपसे, आपसे क्वेश्चन क्या बनेगा देखिएगा, आपसे क्वेश्चन बनेगा बताइए लकड़ी के महल के गिरने से, लकड़ी के महल गिरने से मरने वाला सुल्तान, बेटा मरने वाला सुल्तान कौन था तो बताइए। तो सभी लोग जानते हैं कि मरने वाला सुल्तान कौन है, गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है ना। भारत के इतिहास में दो शासक कौन से जिनके महल लकड़ी के थे? भारत के इतिहास में बच्चा ध्यान रखना, ये भी क्वेश्चन बनेगा कि भारत के इतिहास में दो शासक कौन थे जिनके महल लकड़ी के थे, ठीक है ना बेटा। तो याद रखना जब भी मेरे द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा प्राचीन भारत, ठीक है ना।
तो प्राचीन भारत में जब भी आप मेरे द्वारा पढ़ेंगे किसको, सभी लोग जानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य बेटा कौन है? सभी लोग जानते हैं मौर्य वंश का संस्थापक। इसको क्या कहा जाता है? मौर्य वंश का संस्थापक, ठीक है ना, मौर्य वंश का संस्थापक, ठीक है ना। तो बात क्लियर है आपका। एक तो है कौन, दूसरा कौन है, और दूसरा आप जानते हैं बेटा गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक, बात क्लियर है। चलिए, he died in his wooden place in Tughlakabad, Delhi. तो दिल्ली के वुडन प्लेस, लकड़ी के महल में गिर करके मरने वाला व्यक्ति गयासुद्दीन तुगलक है। यहाँ तक की कहानी आशा और उम्मीद के साथ कह सकता हूँ कि आपको समझ आई होगी, है ना बेटा। यहाँ तक की बात अगर आपको समझ में आई है तो आप एक बार यस करिएगा कि सर सब कुछ यहाँ तक मैं समझ चुका हूँ। तो आगे की बात शुरू करें। आगे पढ़ेंगे हम जोना खान के बारे में, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि Jauna Khan was the famous person in Delhi Sultanate by the dynasty of Tughlaq dynasty. Tughlaq dynasty में एक महान शासक के रूप में इसकी पहचान है, जिसका बाय द नेम ऑफ क्या है बेटा, सभी लोग जानते हैं, इसका नाम बदल दिया गया। अब हम पढ़ेंगे किसके बारे में, तो सभी लोग जानते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, ठीक है ना बेटा, मोहम्मद बिन तुगलक। बात क्लियर है। चलिए अब by the name of Muhammad bin Tughlaq, अगर इसका एक्चुअल नेम बात करेंगे बेटा, वास्तविक नाम क्या होगा इसका, एक्चुअल नेम, वास्तविक नाम क्या था, तो आपको अभी मैंने बताया था कि बेटा वास्तविक नाम इसका क्या है, सभी लोग जानते हैं कि जोना खान, ठीक है ना। यही जोना खान किस नाम से फेमस हुआ, ये हुआ मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से, by the name of Muhammad bin Tughlaq. बात क्लियर है। चलिए, यह अरबी व फारसी भाषा का क्या था, इसको बेटा भारतीय इतिहास में जब इतिहासकारों ने इसके बारे में पढ़ा तो कहा ये क्यों कौन था, इंसेन सुल्तान था।
ये इसको क्या कहा गया है? इसको बेटा इंसेन सुल्तान कहा गया। इसको इंसेन सुल्तान क्यों कहा गया? इसको पागल सुल्तान, पागल सुल्तान इसको इसलिए कहा गया क्योंकि दिल्ली सल्तनत में ये जितना ज्यादा पढ़ा लिखा था इतना कोई भी पढ़ा लिखा नहीं था, इसके जितना कोई भी व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं था, क्योंकि ये इतना ज्यादा पढ़ा लिखा था कि इसकी बात को इसकी जनता नहीं समझती थी और जनता की बात ये नहीं समझता था, ठीक है ना। तो इसलिए जनता इसको पागल सुल्तान के नाम से बोलने लगी। इतिहासकार एलिफेंस्टीन ने जब इसके बारे में पढ़ा तो उन्होंने बताया कि जब मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई तो जनता को अपने सुल्तान से और सुल्तान को अपने जनता से मुक्ति मिल गई। यानी कि ऐसा किसके बारे में कहा जाता है बताइए। तो ध्यान रखना बेटा, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में ये स्टेटमेंट दिया कि जब ये मरा तो इसकी जनता इससे मुक्त हुई और सुल्तान जो था मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो अपनी जनता से मुक्त हुआ, है ना। चलिए तो इसके बारे में पढ़ेंगे आज हम पागल सुल्तान के बारे में। इसको हम शॉर्ट में बोलेंगे बार बार एमबीटी, ठीक है ना, जिसको आप कंफ्यूज मत होना। मोहम्मद बिन तुगलक को शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे एमबीटी, ठीक है ना, मोहम्मद बिन तुगलक। बेटा एमबीटी जो था ये अरबी व फारसी भाषा का, अरबी व फारसी भाषा का महान विद्वान था, ठीक है ना। ध्यान रखना बेटा, ये जो आपका मोहम्मद बिन तुगलक है ये अरबी व फारसी भाषा का महान विद्वान था, ठीक है ना। इसको अरबी और फारसी भाषा की विशेष नॉलेज थी। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं इसके अलावा एक्स्ट्रा और, तो ध्यान रखना बेटा, इसके अलावा और इसके अलावा इसको आता था गणित, मैथमेटिक्स। इसके अलावा बेटा इसको गणित विषय की विशेष नॉलेज थी, गणित, ठीक है ना। इसके अलावा चिकित्सा, मेडिकल साइंस, चिकित्सा, ठीक है ना बेटा, रीजनिंग, तर्कशास्त्र, ठीक है ना। तर्कशास्त्र के अलावा ज्योतिष शास्त्र, ठीक है ना, खगोल शास्त्र, ठीक है ना, सांख्यिकी, ठीक है ना, बात क्लियर है बेटा। ज्योतिष शास्त्र, तर्कशास्त्र, गणित, चिकित्सा, खगोल शास्त्र यानी कि ईटीसी आदि विषयों का, आदि विषयों का ये क्या था बेटा, महान विद्वान था। इसको इतने भाषाओं का ज्ञान, इतने विषयों का ज्ञान था। बात क्लियर है? यानी कि ये बेटा गणित, चिकित्सा, तर्कशास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, खगोल शास्त्र, सांख्यिकी जैसे विषयों का महान विद्वान था। अब आप समझिए, इतना ज्यादा पढ़ा लिखा व्यक्ति, अब इसको कैसे समझ में आएगी जनता की बात? तो जनता तो इसको मूर्ख कहेगी ही कहेगी, लेकिन इसके साथ के साथ इसके कुछ प्रैक्टिकल, इसके कुछ प्रयोग भी असफल रहे, तो उनके बारे में हम अभी बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं इसके शासनकाल में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति भी भारत में आया था, तो ध्यान रखना, जिसका नाम था क्या, इब्न बतूता। इसके शासनकाल में एक मोरक्को से फेमस ट्रेवलर भारत में आएगा, ध्यान रखना बेटा, 1333 एडी। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में बेटा एक व्यक्ति आएगा, अफ्रीकी यात्री, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता। गाना सुना है ना वो, इब्न बतूता पहने जूता करता है चुर, है ना। जब सभी लोग जानते हैं कि गुलजार साहब ने ये गाना लिखा तो बहुत फेमस हुआ, लेकिन यहाँ पे गाना नहीं, सिर्फ इब्न बतूता को देखना है। इब्न बतूता के द्वारा आपके पेपर में पूछी जाती है कि कौन सी पुस्तक लिखी गई, सभी लोग जानते हैं इसने लिखी है रहला या सफरनामा। इसके द्वारा बच्चा कौन सी पुस्तक लिखी गई है, रहला या सफरनामा पुस्तक लिखी गई है, ठीक है ना। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए रहला या सफरनामा किसकी पुस्तक है, ये बेटा इब्न बतूता की है। ये इब्न बतूता भारत में कितने समय तक रहा है, तो बेटा ये आठ वर्ष तक रहा है। कितने वर्ष तक? आठ वर्ष तक रहा है। और इसको काजी बनाया था किसने? इसको काजी बनाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है ना बेटा। मोहम्मद बिन तुगलक ने इसको अपना क्या बना लिया था? काजी बना लिया था। बात क्लियर है? चलिए, तो काजी आपसे पूछा जाएगा किसने बनाया है इब्न बतूता को, या इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया है, या फिर रहला या सफरनामा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी है इब्न बतूता के द्वारा। बात क्लियर है? चलिए, तो अब देखते हैं इसके द्वारा रहला में क्या-क्या लिखा गया है, ठीक है ना बेटा। रहला में इसने पाँच बातें बताई हैं। देखिए, इसने बताया he described Delhi as the most prosperous city in Delhi. इसने दिल्ली को समृद्ध शहर बताया, ठीक है ना बेटा। इसने दिल्ली को विश्व का, इसने दिल्ली को विश्व का समृद्ध शहर बताया। ध्यान रखना बेटा, इसने रहला में दिल्ली को समृद्ध शहर बताया है, किसको? विश्व का, ठीक है ना। सेकंड, सेना इसने बताई, इसने बताया कि दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ी सेना जो है वो किसके पास है? सबसे बड़ी सेना जो है वो किसके पास है? सबसे बड़ी सेना, यानी कि the described that Muhammad bin Tughlaq had biggest standing army in Delhi Sultanate, यानी कि बिगेस्ट आर्मी, स्टैंडिंग आर्मी जो है वो किसके पास है? मोहम्मद बिन तुगलक के पास है, ठीक है ना बेटा। थर्ड पॉइंट में इसने बताया entire India was conquered Muhammad bin Tughlaq, यानी कि भारत में अगर हम आ, बात करें बेटा एक्सेप्ट थ्री प्लेस, यानी कि तीन स्थान को छोड़कर, थ्री स्थान को छोड़कर, तीन स्थानों को अगर छोड़ दिया जाए, entire India was conquered by Muhammad bin Tughlaq except three places, यानी कि तीन स्थान छोड़ दिए जाएँ, कौन कौन से होंगे वो तीन स्थान? देखिए, एक तो है आपका कश्मीर, कश्मीर के बाद है बेटा राजपुताना, और राजपुताना के बाद था बेटा बलूचिस्तान, ठीक है ना। अगर ये तीन प्लेस छोड़ दिए जाएँ तो इसके अलावा पूरे के पूरे भारत पर, वर्ल्ड पर जो शासन था वो किसका था? वो था मोहम्मद बिन तुगलक का, ठीक है ना। Entire India conquered by Muhammad bin Tughlaq except three places, ये तीन स्थान जो थे इन पर अधिकार नहीं था किसका? मोहम्मद बिन तुगलक का। फोर्थ पॉइंट होगा he established a secular state of Delhi Sultanate, इसके द्वारा दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में एक धर्मनिरपेक्ष, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की गई, ठीक है ना बच्चा, स्थापना की गई, ठीक है ना। धर्मनिरपेक्ष राज्य की, सेकुलर स्टेट की स्थापना किसके द्वारा की गई, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखना, तुगलकाबाद में इसने, फिफ्थ पॉइंट होगा बेटा, तुगलकाबाद शहर में स्वर्ण जड़ित स्वर्ण जड़ित ईंटों से एक महल का निर्माण करवाया। ठीक है ना बेटा? स्वर्ण जड़ित ईंटों से एक महल का कंस्ट्रक्शन करवाने वाला, ठीक है ना? He was the first sultan of Delhi Sultanate. ये दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसके द्वारा एक महत्वपूर्ण काम किया गया है, ध्यान रखना। चलिए, अगर मैं आपसे बात करूँ बेटा, दिल्ली सल्तनत में इसने दिल्ली सल्तनत का ये प्रथम सुल्तान था, यह प्रथम सुल्तान था जिसके द्वारा, यह प्रथम सुल्तान था जिसके द्वारा सती प्रथा को प्रतिबंध करने का प्रयास किया गया। ठीक है ना बेटा? सती प्रथा को प्रतिबंध करने का प्रयास किया गया। ठीक है ना? अगर आपसे क्वेश्चन बने, अगर आपसे क्वेश्चन बने कि सती प्रथा को सर्वप्रथम बेटा प्रतिबंधित किसके द्वारा किया गया, तो आप क्या बताएँगे? तो ध्यान रखना इस कौन हो जाएगा बेटा? तो सती प्रथा को प्रतिबंधित करने का जो प्रयास हुआ है वो सबसे पहले किसके द्वारा हुआ है? चलिए, ये प्रथम सुल्तान बेटा जिसके द्वारा सती प्रथा को रोकने का तो प्रयास किया गया, लेकिन रुकी इससे भी नहीं। ठीक है ना? अब जो है सती प्रथा को प्रयास करने वाला तो ये है, लेकिन अगर यहीं पर क्वेश्चन दूसरा बने कि सती प्रथा लगी कहाँ से है, है ना बेटा? सती प्रथा तो ध्यान रखना बेटा, शुरुआत भी तो कहीं से हुई होगी ना। तो याद रखना सती प्रथा जो है वो गुप्ता पीरियड से, यानी कि गुप्त काल से शुरू हुई है। और गुप्त काल में शासन किसका था उस समय सभी लोग जानते हैं, कुमार गुप्त का। और कुमार गुप्त का एक सेनापति था, कमांडर इन चीफ, जिसका नाम था गोपराज।
तो ध्यान रखना बेटा, गोपराज की पत्नी, जब गोपराज युद्ध भूमि में मारा गया तो गोपराज की पत्नी जो थी इनको इनकी चिता पर लिटा करके जला दिया गया। तो ध्यान रखना, भारत में सबसे पहली महिला सती होने वाली कौन है? वो गोपराज की पत्नी है। ठीक है ना बेटा, गोपराज की पत्नी जो है वो सबसे पहली महिला सती है भारत में। ठीक है ना। आपसे पूछा जाए कि वह कौन सा सुल्तान है जिसने सती प्रथा को सबसे पहले प्रतिबंधित किया है, तो ध्यान रखना बेटा, तब आंसर हो जाएगा, नोट करके लिख लेना यहाँ पर, हालाँकि आगे हम लोग पढ़ेंगे तो हो जाएगा फिरोज शाह, फिरोज शाह तुगलक। तो बेटा सती प्रथा को फाइनली प्रतिबंध करने वाला तो फिरोज शाह तुगलक हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन बने कि ये फाइनली किसके द्वारा बंद होगी, लास्ट यानी कि इसके बाद फिर शुरू हो जाएगी, फिरोज शाह तुगलक इसको प्रोहिबिटेड यानी कि सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा प्रयास होगा, इसके बाद फाइनली कंट्रोल कर देगा कौन? फिरोज शाह तुगलक। इसके बाद फिर शुरुआत हो जाएगी। तो ध्यान रखना अठारह सौ उनतीस में बेटा, अठारह सौ उनतीस में एक व्यक्ति हमारे वहाँ अंग्रेज आएगा जिसको हम बोलेंगे गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल जिसका नाम है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। क्या नाम है? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। अब लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा बेटा फाइनली भारत में सती प्रथा का अंत किया जाएगा अठारह सौ उनतीस में। और इसमें मदद कौन कर रहा था? तो हमारे भारतीय समाज सुधारक, भारतीय समाज सुधारक जिनका नाम था क्या? राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय। ठीक है ना बेटा। तो इनके द्वारा क्या है, प्रयास किया गया था, इनके द्वारा भारतीय समाज सुधारक है, इनके द्वारा भी प्रयास, यानी कि भारत के तरफ से अगर कभी क्वेश्चन बने जहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिंक आपके ऑप्शन में ही ना हो, तब आप आंसर करेंगे राजा राम मोहन राय को। ठीक है ना। ये मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में मेन पॉइंट्स हैं। अब इसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में हम ये देखेंगे कि सबसे ज्यादा बेटा इसके शासनकाल में अगर आपसे बात करें तो रिवॉल्ट्स किसके शासनकाल में हुए हैं, तो इसके शासनकाल में सबसे ज्यादा विद्रोह हो रहे थे। अब जो विद्रोह हो रहे थे उसमें ध्यान रखना बेटा, इसके शासनकाल में दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में, साउथ इंडिया में बेटा ध्यान रखना कितने हुए हैं, और नॉर्थ इंडिया यानी कि उत्तर भारत, इसके शासनकाल में नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया में बार बार रिवोल्ट्स हो रहे थे, यानी कि दक्षिण भारत में 27 और उत्तर भारत में 7। तो टोटल अगर बात करेंगे तो कितने हो जाएंगे बेटा, सेवन सेवन फोर्टीन वन और टू थ्री, यानी कि इतना अच्छा गणित हमारा भी है कि हम आपको बता सकते हैं कि गणित की कैलकुलेशन अगर करेंगे तो टोटल रिवोल्ट्स की संख्या कितनी हो जाएगी, 34 विद्रोह इसके शासनकाल में हुए। तो ये इतना परेशान हो गया कि ये उत्तर भारत में रिवोल्ट होता तो ये नॉर्थ इंडिया में होता था, तो वहां से भाग के आता था उत्तर भारत में, उत्तर भारत में दमन किया तब तक साउथ इंडिया में हो जाता था, दक्षिण भारत में ये वहां पहुंचता था। ये बड़ा परेशान हो गया कि कहां कहां भाई देखें, ठीक है ना। अब इसी के शासन काल में ध्यान रखना ये 7 हुए हैं नॉर्थ इंडिया में, 27 हुए हैं साउथ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया मिला के टोटल कितने हैं बेटा, सत्ताईस, चौंतीस, ठीक है ना। बात क्लियर है। चलिए इसी के टाइम में बेटा दो साम्राज्यों का उदय हुआ, दो साम्राज्य का बेटा उदय हुआ किसके शासनकाल में, मोहम्मद बिन तुगलक के। सबसे पहला है विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर एम्पायर, ठीक है ना, विजयनगर साम्राज्य, ठीक है ना। और दूसरा था बेटा बहमनी साम्राज्य, कौन सा था, बहमनी साम्राज्य, ठीक है ना। अब अगर बात करेंगे तो जो आपका विजयनगर साम्राज्य है बेटा, ये आपका हिंदू परंपरा के अंतर्गत आता है, हिंदू संस्कृति। यहाँ पे क्या था बेटा, यहाँ पे हिंदू कल्चर था, ठीक है ना। और यहाँ पे बहमनी साम्राज्य में क्या है, मुस्लिम संस्कृति है। क्या है, मुस्लिम संस्कृति है, ठीक है ना। यहाँ पे कल्चर जो है वो क्या है, सभी लोग जानते हैं, संस्कृति कल्चर है, संस्कृति को ही कल्चर कहते हैं, मुस्लिम कल्चर और हिंदू कल्चर, जो विजयनगर एम्पायर है। बात क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं बेटा, इसके द्वारा किए गए 5 प्रैक्टिकल, फटाफट से आप देखिएगा। इसके द्वारा 5 प्रयोग किए गए हैं। कितने, 5 प्रयोग, जो कैसे रहे हैं, 5 प्रयोग जो रहे हैं वो असफल रहे हैं। कैसे रहे हैं, असफल। तो सबसे पहला देखेंगे क्या किया है इसने, shifting the capital from Delhi to Daulatabad. ये अपना राजधानी दिल्ली से कहां लेकर के गया है बच्चा, दौलताबाद। इसी को क्या कहा जाता है, देवगिरी, ठीक है ना। ये अपनी राजधानी को कहां लेकर के गया है, देवगिरी। सेकेंड बेटा सभी लोग जानते हैं, increase the tax of Doab, Doab क्षेत्र में कर वृद्धि, दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि। तीसरा हो जाएगा बेटा खुरासान अभियान की विफलता, ठीक है ना। नेक्स्ट हो जाएगा फोर्थ, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, ठीक है ना। और पांचवा हो जाएगा बेटा आपका कराचिल अभियान की असफलता, कराचिल अभियान की असफलता, ठीक है ना, कराचिल अभियान की असफलता, ठीक है ना। और बेटा ध्यान रखना इसकी मृत्यु कहाँ पे होगी, ये तो इसके पाँच प्रैक्टिकल हैं, और याद रख लेना इसकी मृत्यु होगी थट्टा में, 1351 AD during a revolt in Thatta, Sindh, ठीक है ना। अब इसकी बेटा मृत्यु हो जाएगी कहाँ पे, थट्टा में मृत्यु हुई। और ये कहाँ पे है थट्टा, तो सभी लोग जानते हैं बेटा सिंध में है। बात क्लियर है, बात क्लियर है। ये बेटा जो इसके द्वारा प्रयास किए गए हैं पाँच, दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी को इसने बदला, आधी जनता रास्ते में ही मर गई, ठीक है ना। दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि की, तो कर वृद्धि जिसी जिस बार की उसी वर्ष यहाँ पे सूखा पड़ गया, ठीक है ना। यानी कि दोआब क्या होता है, दोआब दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि क्या होती है, दोआब क्षेत्र कही जाती है। बात क्लियर है बेटा। चलिए अब अगर आपसे पूछा जाए कभी भी कि बेटा खुरासान अभियान क्या था, यानी कि कृषि एवं सिंचाई विभाग की स्थापना यहाँ पर और हुई थी, ये और एक पॉइंट लिख लेना, कृषि एवं सिंचाई विभाग की स्थापना, कृषि एवं सिंचाई विभाग की स्थापना। एक बार ये क्वेश्चन बना है, सिंचाई विभाग की स्थापना किसके द्वारा की गई, तो बेटा ये भी की थी किसने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, लेकिन by the name of दीवाने कोही। इसको क्या कहते थे? दीवान ए कोही नाम से जाना जाता था, ठीक है ना, दीवान ए कोही, ठीक है ना। इशूइंग द टोकन करेंसी, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, कराचिल अभियान की असफलता। यहाँ पे ये कराचिल बेटा कहाँ पे है? ये कराचिल जो है ना वो आपका उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में, ठीक है ना। और उत्तराखंड में आप लोग जानते हैं कि बहुत कड़ाके की ठंड पड़ती है, तो कराचिल पर ये अभियान करने के लिए इसने क्या किया था? खुरासान अभियान पर जाने के लिए एक वर्ष का एडवांस वेतन दे दिया था लोगों को, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे असफल प्रयास रहे हैं, इसलिए जब ये मरा तो इसकी जनता ने कहा कि हमें जनता, जनता को अपने शासक के सुल्तान से और सुल्तान को अपनी जनता से मुक्ति मिल गई, है ना। ऐसा स्टेटमेंट किसके बारे में कहा जाता है? मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कहा जाता है, क्योंकि बेटा मोहम्मद बिन जो तुगलक था वो बहुत ही ज्यादा पढ़ा लिखा और बहुत ज्यादा विद्वान था। मेरी बात को मैं आशा करता हूं कि आपने समझा होगा। आज हमने गयासुद्दीन तुगलक और मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में पढ़ा और कल हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में? सभी लोग जानते हैं फिरोज शाह तुगलक के बारे में पढ़ेंगे, जो भारत में सबसे पहले लगाएगा आकर के ब्राह्मणों पर भी जजिया कर, ठीक है ना। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग तरीके से और बेहद शानदार और साधारण तरीके से इतिहास को टॉपिक वाइज, थ्योरी वाइज आपको पढ़ने के लिए अब कहीं जाना नहीं है, Unacademy Acharya पर रहना है और Unacademy Acharya आपके लिए पूरा कंटेंट और प्रैक्टिस लगातार दे रहा है, जो आपके सफलता के लिए एक क्या है, एक तरीके से ये भी आक्रमण किया जा रहा है सफलता पर। क्योंकि सफलता पाने के लिए आप कभी ऐसा नहीं कह सकते कि अभ्यास मैच हम तब करेंगे जैसे विराट कोहली मैच होता है दो महीने बाद और प्रैक्टिस करना बंद कर देता है। नहीं, वो जानता है कि हम वहां पर अच्छा तभी खेल सकते हैं जब हमारे द्वारा प्रैक्टिस लगातार की जाएगी। तो जो बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते हैं, जो लगातार नहीं पढ़ते हैं, वो कभी भी अचानक से जाके सफल नहीं हो सकते। ये चीज याद रख लेना बेटा। जो भी अपने मिशन में सफल होते हैं, जो भी नंबर एक पर आते हैं और जो भी किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्र में नाम करते हैं, उनका देख लेना बेटा, रेगुलरिटी उनके जीवन में जरूर रही होगी। तो मैं आशा और उम्मीद से कह रहा हूं आपसे और गुजारिश कर रहा हूं कि आप लोग भी लगातार रेगुलरिटी से पढ़ाई करिएगा बेटा, सिलेक्शन आपका जरूर हो जाएगा। ये हमारा वादा और प्रॉमिस रहा, ठीक है ना। तो आप सभी लोगों को आभार, धन्यवाद, आप लोगों ने ये session अटेंड किया, थैंक यू सो मच। आप सभी को good night, to take care yourself, अपना ख्याल रखिए, अपने माता पिता का ख्याल रखिए, आपको और आपके माता पिता को मेरा प्रणाम। चलिए ठीक है, फिर आपसे कल मुलाकात लूंगा, आज विदा लेता हूं, जय हिंद। सभी लोग ध्यान रखना, कमेंट करना क्लास के बाद, और अगर अच्छी क्लास लगी है तो शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अपने एक दो शब्दों में प्यारा सा कमेंट लिखेंगे तो अच्छा लगता है, ठीक है ना। इंतजार रहेगा आपका कल की क्लास में। Thank you so much.